हेलो फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट नोटिस लेकर के मैं आया हूँ बिहार वासियों के लिए। और जो प्रोविजन डिपार्टमेंट में जो एक रिक्वायरमेंट आई थी, लगभग 700 का 689 का रिक्वायरमेंट आया था, उसका एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम शेड्यूल आ चुका है। बिल्कुल आपने सही सुना कि उनका एग्ज़ाम शेड्यूल और ई एडमिट कार्ड कब आएगा और उसके कुछ इंस्ट्रक्शंस है ओ एम आर का, सारा आपको आप इसको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो उन दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा जो प्रोविजन कांस्टेबल के लिए फॉर्म भरे थे, उनका एडमिट कार्ड आ चुका है। एग्ज़ाम कब होगा, क्या-क्या उसके इंस्ट्रक्शंस है, सारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें, जिससे आपको इस तरह के हमारे हमारे चैनल के माध्यम से आपका हमेशा अपडेट मिलता रहा है। ना, तेरह चार दो हज़ार तेईस इंपॉर्टेंट नोटिस, इस पर आप क्लिक कीजिएगा, एक पेज डाउनलोड होगा जो मैं आपको डाउनलोड कर रखा हूँ ऑलरेडी पहले से। ये देखिए, है ना, केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती, इसका जो Official website होगा वो मैं आपको डाल दूंगा लिंक में, वहाँ से आप इसका इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। सिक्स एटी नाइन पोस्ट की रिक्वायरमेंट आई थी। इसका जो लिखित परीक्षा जो, जो होगा, रिटर्न जो एग्जामिनेशन होगा वो चौदह पाँच को होगा, मतलब, मतलब कि चौदह मई को संडे को होगा, ठीक है। प्रथम पाली में दस से बारह बजे तक दो घंटे का पेपर होगा, ठीक है। आपको रिपोर्टिंग करना है आठ बजे, परीक्षा केंद्र में आपको नौ बजे से एंट्री करना शुरू हो जाएगा। एडमिट कार्ड आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा सत्ताईस चार से, आज हो गया आपको चौदह चार, सत्ताईस चार मतलब कि सत्ताईस अप्रैल से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। जैसे ही आएगा उसका मैं आपको एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा अपने यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। तब तक के लिए वेट कीजिएगा, इस लिंक पर क्लिक करके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। और परीक्षा केंद्र पर जाने से पहले आप अपना एडमिट कार्ड और उसके साथ एक कोई पहचान पत्र होना बहुत आवश्यक है, और दो फोटोग्राफी भी, जो लगभग इसी साल का होना चाहिए, लगभग फरवरी मार्च का होना चाहिए, मतलब मिनिमम दो ईयर, दो, दो, दो महीना पहले। जैसे कि अगर मई में पेपर है तो आपको मार्च और अप्रैल का फ़ोटो होना चाहिए, या नहीं तो फिर आप लेटेस्ट फ़ोटो क्लिक करके आप लेके जा सकते हो। I hope आप मेरी बात समझ में आ रहा होगा, है ना। जिस अभ्यर्थी का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो आप तो वो ग्यारह पाँच एवं बारह पाँच को पूर्वाह्न सत्रह बजे तक केंद्रीय चयन होर्डिंग जो वहाँ पे है, वहाँ जाके आप प्राप्त कर सकते हो। होता है ना किसी का, मैंने अभी आपको बोला कि सत्ताईस अप्रैल को इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा, अगर नहीं आता है तो आपको ग्यारह पाँच या बारह पाँच, मतलब कि ग्यारह मई या बारह मई को दस से सत, दस से पाँच बजे तक बीच में जाकर ऑफिस में जाकर के आप वहाँ से एडमिट कार्ड को प्राप्त कर सकते हैं, कर लीजिएगा, ठीक है। I hope आप मेरी बात को समझ में आ रहा होगा। अब लिखित परीक्षा से संबंधित ओ एम आर जो है वो किस रूप में है वो आपको दिखा देता हूँ। नीचे में इसका वो दे रखा है सैंपल, ये रहा इसका ओ एम आर का क्या क्या इसका इंस्ट्रक्शन है, इसका आप ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट, आप आराम से इसको पढ़ लीजिएगा। जो डाउट्स होगा, आपको ब्लू और ब्लैक पेन यूज़ करना है, जेल पेन अलाउड नहीं है, ठीक है ना, ये सब चीज़ें नॉर्मल है जो कि पहले भी होता था। इस तरह के ओ एम आर रहेगा तो ये आप जिस बिल्कुल आराम से देख लीजिए कैसे ओ एम आर भरा है, सब सब आपको पहले भी पता होगा, लेकिन फिर भी एक बार इस पेपर एग्जाम देने के पहले एक बार जरूर इसको आप पढ़ लीजिएगा, जिससे क्या होगा आपको बहुत आसान होगा। I hope आप मेरी बात समझ में आ रहा होगा। वीडियो उन दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा जो इसका फॉर्म भर चुके हैं, कोई भी जान सके। चलिए तब तक धन्यवाद, thank you, take care, bye bye.